Hello everyone, welcome to my YouTube channel civil at home. तो दोस्तों घर पर रहिए, सेफ रहिए और मेरे साथ Civil engineering पढ़ते रहिए, या फिर आपको कोई भी डेफिनेशन या किसी भी ट्रिक की कोई भी रिक्वायरमेंट हो तो आप मेरे साथ पढ़ते रहिए। तो दोस्तों आज के लिए जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ वो हम देखने वाले हैं कि हमें MCQ questions की तैयारी कैसे करनी चाहिए। हमें अगर हम MCQ questions की तैयारी कर रहे हैं तो हमें उन्हें कैसे पढ़ना चाहिए कि हम एक क्वेश्चन से मैक्सिमम क्वेश्चन तैयार कर सकें। इस तरीके से मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूँ, जैसे मैं पढ़ता हूँ ऐसे मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि आजकल जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं वो सभी एमसीक्यू की फॉर्म में होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज हम यहाँ पर जानेंगे कि हम एक क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं, चाहे वो टेक्निकल क्वेश्चन हो हमारा, चाहे वो हमारा General knowledge का क्वेश्चन हो, जीके का क्वेश्चन हो। आज मैं आपको दोनों ही तरीके से बताने जा रहा हूँ कि अगर हमें टेक्निकल क्वेश्चन पढ़ना है तो उसकी तैयारी कैसे करनी है, और अगर हमें General knowledge या जीके का कोई भी क्वेश्चन पढ़ना है तो उसकी तैयारी कैसे करनी है। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं दोस्तों कि कैसे हमें प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो पहला एग्जांपल मैं आपको लेकर बता रहा हूँ कि हमें टेक्निकल क्वेश्चन की कैसे तैयारी करनी चाहिए। मैं अपने फील्ड का क्वेश्चन लेकर बता रहा हूँ, Civil engineering का क्वेश्चन लेकर हमें कैसे तैयारी करनी चाहिए। देखते हैं पहला एग्जाम्पल दोस्तों, इसमें ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। पहले क्वेश्चन देख लीजिए, पहले क्वेश्चन को ध्यान से हमें देखना होता है जब भी हम अपने MCQ questions की तैयारी कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी आपको टेक्निकल टर्म नज़र आए, जैसे मैं एक Civil इंजीनियर हूँ तो मुझे इसमें टेक्निकल टर्म क्या क्या समझ में आ रही है, वाटर कंटेंट। ठीक है दोस्तों, एक टर्म मुझे यहाँ पर दिखी वाटर कंटेंट। ठीक है दोस्तों, सॉइल भी मुझे दिखा, सॉइल यहाँ पर क्या होती है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद थ्री एम एम भी मुझे यहाँ पर दिखा, डायमीटर भी मुझे यहाँ पर दिखा। तो दोस्तों सबसे पहली बात, अगर आप कोई भी क्वेश्चंस पढ़ रहे हैं तो उसके अंदर जो भी टेक्निकल टर्म है आपको उन सब का मतलब पता होना चाहिए। अगर मतलब नहीं पता है तो दोस्तों अपने पास में अपना फ़ोन ऑन कर कर रखिए और उसमें गूगल पर तुरंत टाइप कर दीजिए कि आपको किसी भी डेफिनेशन की या किसी भी वर्ड के मीनिंग की रिक्वायरमेंट है। जैसे कि टेक्निकल टर्म है वाटर कंटेंट। अब मैं Civil engineering के स्टूडेंट हूँ तो मुझे सबसे पहले पता होना चाहिए वाटर कंटेंट होता क्या है, सॉइल होती क्या है, थ्री एम एम मतलब थ्री एम एम कितना होता है। थ्री एम एम को अगर जैसे कि ये क्वेश्चन आ गया, एम एम को मुझे कन्वर्ट करना आना चाहिए मीटर में, मीटर में सब कुछ मुझे इसमें पता होना चाहिए कि ये क्या क्या होता है। डायमीटर का मतलब पता होना चाहिए, डायमीटर टू रेडियस कन्वर्ट करनी आनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन से मतलब आप क्वेश्चन क्वेश्चन से दोस्तों आप कम से कम थ्री टू फाइव क्वेश्चन अपने प्रिपेयर कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप बात करें ऑप्शंस की, इसमें जैसे कि क्वेश्चन पूछा गया है कि the minimum water content at which soil just begin to crumble, मतलब वो वाटर कंटेंट की कितनी अमाउंट होनी चाहिए कि जो हमारी सॉइल मिट्टी होती है वो टूटना स्टार्ट कर दे। ठीक है दोस्तों, थ्री एम एम के थ्रेड में आने के बाद। ठीक है दोस्तों, अब इसमें टेक्निकल टर्म स्टार्ट होती हैं। ऑप्शंस में भी अगर हम अपने क्वेश्चन तैयार करना चाहें, ऑप्शंस से भी हम, हम क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं। जैसे कि मुझे लिक्विड लिमिट का मतलब नहीं पता, मुझे प्लास्टिक लिमिट का मतलब नहीं पता, श्रिंकेज लिमिट का मतलब नहीं पता, परमिएबिलिटी लिमिट का मतलब नहीं पता। तो दोस्तों हमें अगर हम कोई भी एमसीक्यू क्वेश्चन पढ़ रहे हैं तो हमें उसके पूरे क्वेश्चंस की, जो भी हम क्वेश्चन पढ़ रहे हैं उसकी पूरी डिटेल हमें पता होना चाहिए, उसमें जितने भी टेक्निकल टर्म आ रहे हैं और उसमें चार ऑप्शन होते हैं दोस्तों। तो इसका मतलब दोस्तों क्या हो गया, आपके थ्री टू फाइव क्वेश्चन जो तैयार हो रहे हैं वो खाली क्वेश्चन से ही तैयार हो रहे हैं और चार क्वेश्चन आपके तैयार हो जाते हैं। किससे? चार क्वेश्चन आपके तैयार हो जाते हैं उसके ऑप्शन से। तो दोस्तों आप एक क्वेश्चन से मैक्सिमम एट टू टेन क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं। दोस्तों समझ लीजिए यहाँ पर आप एक क्वेश्चन से मैक्सिमम तक टेन क्वेश्चन अपने तैयार कर सकते हैं अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाह रहे हैं। दोस्तों यकीन मानिए अगर आप इस तरीके से टेक्निकल टेक्निकल क्वेश्चंस को पढ़ेंगे तो आपका कभी भी किसी भी तरीके का कोई भी डाउट नहीं रहेगा, किसी भी तरीके में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी तैयारी करने में, और आपके जितने भी डाउट होंगे छोटे बड़े सब कुछ क्लियर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन अगर आप एग्जाम्पल लेकर बता रहा हूँ आपको, जीके के क्वेश्चन आ जाते हैं, करंट अफेयर के क्वेश्चन आ जाते हैं, उनसे कैसे तैयारी करते हैं देख लीजिए दोस्तों। एग्जाम्पल देखते हैं इसका भी। इसमें दोस्तों एग्जाम्पल आया, which Indian state celebrated its statehood day on March thirty. सबसे पहली बात दोस्तों इसमें क्वेश्चन क्या दिखा, इंडिया। ठीक है दोस्तों, जीके का क्वेश्चन है, इंडिया की कैपिटल हमें तुरंत दिमाग में इंडिया सुनते हैं कैपिटल आ जा, याद आनी चाहिए न्यू दिल्ली। उसके बाद आपसे पूछ रहा है इंडियन स्टेट, इंडियन स्टेट दोस्तों कितने हैं अभी तक तो दोस्तों 29 थे। अगर आप उसके बाद पढ़ना चाहेंगे, एक कश्मीर नया स्टेट बना है और लद्दाख, लेह लद्दाख एक नई सेंट्रल हमारा स्टेट बना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखना चाहेंगे इस तरीके से आप याद कर सकते हैं क्वेश्चंस को, आपकी जीके भी इसी तरीके से अच्छे से अच्छी प्रिपेयर हो जाएगी। अब आपसे पूछना चाह रहा, अब इसके ऑप्शन देख लेते हैं। इसी तरीके से अगर आपको और उसमें टर्म मिले तो आप इसी तरीके से क्वेश्चंस में से भी अपने क्वेश्चंस ढूंढ सकते हैं, क्वेश्चन से ही क्वेश्चन तैयार कर हो जाएंगे दोस्तों आपके। उसके बाद हम अपने ऑप्शन देखते हैं दोस्तों। अब ऑप्शन आगे इसमें क्या पूछ रहा है कि जो हमारा स्टेटहुड डे होता है थर्टीन मार्च को, थर्टीन मार्च को इंडिया का कौन सा स्टेट अपना स्टेटहुड डे सेलिब्रेट करता है। जैसे कि इसका राइट आंसर है दोस्तों क्या, गुजरात। थर्टीन्थ मार्च को गुजरात अपना स्टेट राजस्थान डे सेलिब्रेट करता है। ठीक है दोस्तों, अब सबसे पहली बात ऑप्शन सुनती गुजरात सुनती दिमाग में कहना चाहिए गुजरात की राजधानी गांधीनगर, राजस्थान का दिमाग में सुनती कहना चाहिए राजस्थान की कैपिटल क्या जयपुर, महाराष्ट्र की कैपिटल, कर्नाटका की कैपिटल। तो दोस्तों दिमाग में सुनते ही जो भी टर्म हो ऑप्शन में उसका हमें आंसर पता होना चाहिए, ये ज़रूरी है। अगर आप दोस्तों मान लीजिए अगर आप इस तरीके से तैयारी करेंगे तो दोस्तों मैं एब्सोल्युटली श्योर हूँ, एब्सोल्युटली श्योर होकर ये बात आपसे कह सकता हूँ कि दोस्तों आपके बहुत सारे क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे और आपको कोई भी किसी भी तरीके का डाउट कभी भी नहीं रहेगा। तो दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching, thank you for your attention, thank you for your love and support. Please दोस्तों आपको कोई भी फीडबैक हो या आपको किसी भी लेक्चर या किसी भी तरीके की रिक्वायरमेंट हो, आप मुझे मेल कर सकते हैं। अगर आप Civil engineering के स्टूडेंट हो दोस्तों, मैं इसी तरीके से mcq questions की तैयारी करा सक-, करा रहा हूँ, आप मेरे लेक्चर्स देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। आप चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। Thank you for watching.